Hello students, welcome to GOVT GURU channel. We are here with the another session of class 10th history. Third chapter is going on and we are here today with the sixth episode of class 10th history chapter number 3. आज हम बात करने वाले हैं Dandi March की, जिसको हम नमक मार्च भी, सॉल्ट मार्च के नाम से भी जानते हैं, और सविनय अवज्ञा आंदोलन के अलग-अलग एस्पेक्ट्स की हम बात करेंगे। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये सब कुछ हम जानेंगे आज के सेशन में। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि Dandi March से रिलेटेड या नमक मार्च से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम का हिस्सा रहे हैं और रह सकते हैं। और सविनय अवज्ञा आंदोलन ये भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट है आपके सिलेबस का। क्वेश्चंस है, 5 marks long answer type questions है, उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चंस है वो आ सकते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं नमक मार्च की, जहां से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। थोड़ा सा हम फ्लैशबैक में जाते हैं। असहयोग आंदोलन, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है, उसको वापस लिया गया था फैब 1922 में। चौरी चौरा की घटना के बाद इस आंदोलन को वापस ले लिया गया था। अब इस आंदोलन को वापस लेने के बाद गांधी जी ने जो बीच के ईयर्स थे, यानी कि 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन या Dandi March शुरू होता है, 1922 में असहयोग आंदोलन वापस लिया गया था। बीच में गांधी जी कहाँ थे? तो बीच में गांधी जी देश के हर कोने तक जाते हैं, उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, और वहाँ जाकर के लोगों से बात करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं, उनको समझाते हैं कि कैसे हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ संघर्ष करना है, कैसे हमें स्वराज प्राप्त करना है, कैसे हमें इस युद्ध में, इस संघर्ष में हिंसा का प्रयोग नहीं करना है। यानी उनको सत्याग्रह के लिए वो प्रशिक्षित करते हैं, ट्रेंड करते हैं। तो उसके बाद गांधी जी 30 जनवरी 1930 को, थर्टीथ जैन 1930 को लॉर्ड इरविन, जो उस वक्त के वॉइसरॉय थे भारत में, उनके सामने 11 मांगे रखते हैं। जो 11 डिमांड्स होती है उनमें से कुछ व्यापारियों से रिलेटेड होती है, कुछ मांगे साधारण लोगों से रिलेटेड होती है, जैसे करों में कमी, कटौती या फिर इंपोर्ट ड्यूटी है उसमें कमी, इस प्रकार की मांगे होती है। एक और मांग होती है जो छोटी सी लगती है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण डिमांड होती है, वो होती है नमक कर की समाप्ति। यानी गांधी जी ने नमक को चुना था इस आंदोलन की शुरुआत करने के लिए, इसलिए इसे हम नमक मार्च के नाम से जानते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि गांधी जी ने नमक को ही क्यों चुना।
कानून तोड़ के इस आंदोलन की, इस मूवमेंट की शुरुआत करनी थी। कानून और बहुत से थे जिनको तोड़ा जा सकता था, इतनी दूर दांडी जाने की भी ज़रूरत नहीं थी, वहीं पे निकलते चार कदम दूरी पे कोई कानून तोड़ देते। नमक को ही क्यों चुना? तो हम आज के सेशन की शुरुआत करें इसी क्वेश्चन के साथ कि गांधी जी ने नमक को क्यों चुना, नमक ही क्यों? तो पहला हमारा जो आज का टॉपिक है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है कि गांधी जी ने इस मूवमेंट के लिए नमक का चुनाव क्यों किया। तो इसका पहला कारण ये था कि गांधी जी को ऐसा लगा कि नमक है जो पूरे राष्ट्र को एकजुट कर सकता है, क्योंकि नमक है जो हर घर की थाली का हिस्सा है, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, या वो सिख हो या बौद्ध हो या जैन हो, हर किसी के भोजन का हिस्सा है नमक। उन्हें लगा कि यही वो एक कारक या वस्तु है जिससे हम पूरे देश के लोगों को, चाहे वो किसी भी संस्कृति से हो, किसी भी भाग से हो, उनको हम एक साथ जोड़ सकते हैं, अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़ा कर सकते हैं, इस मुहिम का, इस आंदोलन का हिस्सा बना सकते हैं। इसलिए उन्होंने नमक को चुना। दूसरा ये था कि ये हर किसी के भोजन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, हर थाली का महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। नमक पर कर लगाना गांधी जी को लगा ये तो शोषण की अति हो गई, और इसलिए आवाज़ उठाना उन्होंने आवश्यक समझा और इसीलिए उन्होंने नमक को चुना। ओके, तो ये था कि नमक को क्यों चुना। फिर ये कि नमक मार्च, जिसको हम Dandi March के नाम से भी जानते हैं, सॉल्ट मार्च के नाम से जानते हैं, उसमें क्या-क्या हुआ। तो जो नमक मार्च था ये किस चीज़ के खिलाफ था? नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी एकाधिकार के खिलाफ था। और इसी के साथ, इस नमक मार्च के साथ गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करना चाहते थे। इसके लिए गांधी जी अपने आश्रम, कहाँ? साबरमती आश्रम, आपने सुना भी होगा, गुजरात में साबरमती जो नदी है उसके तट पर साबरमती आश्रम है, वहाँ से अपने कुछ अनुयायी जो भरोसेमंद थे, कुछ फॉलोअर्स थे, उनके साथ वो इस यात्रा की शुरुआत करते हैं। कितने? 78 फॉलोअर थे, 78 फॉलोअर्स के साथ इसकी शुरुआत करते हैं। यह जो मार्च है वो साबरमती आश्रम से चलता है और कहाँ तक जाता है? गुजरात का ही एक तटीय शहर है दांडी, वहाँ तक चलता है। ये कुल 240 मील की दूरी होती है and they cover 10 miles a day. एक दिन में 10 मील की दूरी तय करते हैं, यानी बहुत तेज़ी से चलते हैं। 78 लोग साथ थे, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ते गए कारवां बढ़ता गया, लोगों की भीड़ इकट्ठी होती गई, गांधी जी के साथ हजारों की संख्या में लोग हैं वो जुटते गए। 24 दिनों के बाद 6 अप्रैल को गांधी जी अपने अनुयायियों के साथ, जो 78 से शुरू हुए थे, हजारों हो चुके थे, उनके साथ दांडी पहुंचते हैं। वहाँ समुद्र के पानी को उबाल करके नमक का निर्माण करते हैं और इस तरीके से नमक बना करके गांधी जी नमक कानून को तोड़ते हैं और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है। तो ये था Dandi March. इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, पूछा जा सकता है कब शुरू हुआ, कितनी दूरी थी, कितने अनुयायियों के साथ शुरू हुआ, कहाँ से कहाँ चला और उसमें वहाँ पहुंचकर यानी दांडी पहुंच करके क्या किया गया। तो ये Dandi March था। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि दांडी यहाँ पर आप मैप में भी चेक कर सकते हो कि साबरमती आश्रम है, वहाँ से शुरुआत होती है और दांडी तक पहुँचा जाता है। एक कोस्टल टाउन है, वहाँ पर जा कर के गांधी जी है नमक कानून को तोड़ते हैं, नमक बना करके। तो ये Dandi March थी, ये शुरुआत थी किस चीज़ की शुरुआत थी? ये शुरुआत थी सविनय अवज्ञा आंदोलन की। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन जो था उसके उद्देश्य क्या थे, क्या ऑब्जेक्टिव्स थे, क्यों इसकी शुरुआत की गई थी? तो इसके उद्देश्य वही थे जो असहयोग आंदोलन के थे। स्वराज की प्राप्ति, यहाँ स्वराज पूर्ण स्वराज में बदल चुका था, पूर्ण स्वराज की प्राप्ति, अंग्रेजों की शोषणवादी नीतियों का विरोध करना और देश में एकता स्थापित करना, ये कुछ उद्देश्य थे। इस आंदोलन में क्या-क्या घटनाएं घटित हुई वो हम जानते हैं कि देश के विभिन्न हिस्सों में हजारों लोगों ने नमक कानून और नमक का निर्माण शुरू कर दिया और सरकारी जो नमक के कारखाने थे उनके सामने उन्होंने प्रदर्शन किया। कई जगह पर धरना प्रदर्शन हुआ, लोग सड़कों पे उतर आए और गांधी जी को फॉलो किया उन्होंने, नमक कानून को तोड़ा। एक तरीके से उन्होंने कानून जो अंग्रेजी कानून थो जो थी उनको तोड़ने की शुरुआत की कि नहीं, हम नहीं मानने वाले, आप हमारे देश में हमारे ऊपर हुक्म शासन नहीं चला सकते। जैसे जैसे ये आंदोलन फैलता गया, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया गया इस आंदोलन में, शराब की दुकानों को बंद कर दिया गया, किसानों ने भी कर देने से मना कर दिया, गांव के जो अधिकारी थे, ऑफिशियल जो थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। कई स्थानों पर जंगल जो वनों के लोग थे उन्होंने वन कानूनों को मानने से मना कर दिया। लकड़ी और चढ़ने के लिए मवेशियों को आरक्षित वनों में वो ले जाने लग गई। यानी वो सभी घटनाएं जो असहयोग आंदोलन में हुई थी वही यहाँ पर होता है। लोगों ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना शुरू कर दिया, स्वदेशी वस्तुएं वो पहननी शुरू कर दी, स्टूडेंट्स ने स्कूल और कॉलेज जाना बंद कर दिया, नेताओं ने उपाधियां हैं वो लौटा दी और जगह-जगह पर जो कानून थे, ब्रिटिश कानून थे, उनको तोड़ना शुरू कर दिया। हम नहीं मानते। हर जगह आवाज़ आ रही थी, इनकलाब, वंदे मातरम। और इस बार माहौल ऐसा लग रहा था कि शायद देश आज़ाद हो जाएगा। ऐसा लग रहा था कि इस बार जब पूरा देश सड़कों पे उतर आया है तो शायद अंग्रेज़ों को भागना पड़ेगा। तो ऐसा सब कुछ पूरे देश का, किसी एक कोने का नहीं, पूरे देश का माहौल था। हर जगह पर भीड़ को कंट्रोल करना ब्रिटिश सरकार के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था, बहुत मुश्किल था लोगों को रोकना। इसी तरीके की एक घटना हुई थी कि गांधी जी के एक शिष्य अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें हम सीमांत गांधी जी के नाम से भी जानते हैं, उन्होंने पेशावर की सड़कों पर प्रदर्शन किया तो वहाँ पर पुलिस की गोलीबारी की जाती है, कई लोग मारे जाते हैं, लेकिन इससे भी लोगों का जोश ठंडा नहीं होता। भीड़ हर दिन बढ़ती जाती है, हर दिन और लोग सड़कों पे उतरते आते हैं और उसके बाद गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। सिर्फ गांधी जी नहीं, कई बड़े जो नेता थे कांग्रेस पार्टी के, उस आंदोलन के, उनको गिरफ्तार किया जाता है और इसके साथ आंदोलन भी हिंसक होना शुरू हो जाता है। पुलिस चौकियों के ऊपर, नगर पालिका यानी कि गवर्नमेंट बिल्डिंग जो होती है उनके ऊपर, अदालतों के ऊपर, रेलवे स्टेशन इत्यादि है, उनके ऊपर हमला शुरू हो जाता है। तो ये आंदोलन जो अहिंसक शुरुआत हुआ था वो हिंसक हो जाता है। कब हो जाता है? जब गांधी जी की गिरफ्तारी होती है। तो ये आंदोलन जो था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ये दो फेज में चलता है। पहला जो फेज था वो था मार्च 1932 30 से लेकर के 31 तक पहला फेज था। उसके बाद 1932 से लेकर के 34 तक इसका सेकंड फेज शुरू होता है, यानी कि पार्ट टू। तो ये था कि क्या-क्या घटनाएं घटित हुई सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में। तो आपको ज़्यादा अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, आप कॉमन जो इंसिडेंट्स असहयोग आंदोलन के दौरान हुआ था, क्या-क्या घटनाएं घटित हुई थी, वही सब कुछ यहाँ होता है। यहाँ पर भी गांव के लोग हैं, शहरों के लोग हैं, बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, सभी भाग लेते हैं। सबसे बड़ी बात ये थी कि इस बार महिलाओं की भागीदारी पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा थी। पहली बार महिलाएं भी सड़कों पे उतर आई थी। असहयोग आंदोलन में थी, लेकिन उनकी संख्या उतनी अधिक नहीं थी जितनी कि इस बार थी। आइए हम कुछ और टर्म्स की बात करते हैं कि इसी आंदोलन के दौरान कुछ और घटनाएं घटित हुई थी, वो क्या-क्या थी। जैसे गांधी इरविन पैक्ट होता है, आंदोलन बढ़ता जा रहा था, फैलता जा रहा था और किसी भी तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको रोकना चाहती थी, गांधी जी को बातचीत के लिए मनाना चाहती थी। तो 1931 में गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में एक समझौता होता है, उसे हम गांधी इरविन पैक्ट भी बोलते हैं। इसको हम दिल्ली समझौता के नाम से भी जानते हैं, दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। गांधी जी है, उन्होंने इस समझौते में क्या हुआ, कब हुआ ये? 1931 में होता है। कहाँ होता है ये? दिल्ली में होता है। किसके बीच में होता है? गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में होता है। गांधी जी और लॉर्ड इरविन है, उनके बीच में ये समझौता होता है। इस समझौते में गांधी जी इस बात के लिए मान जाते हैं कि वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करेंगे। गांधी जी सहमत हो जाते हैं कि मैं सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है उसमें भाग लूँगा, उसके लिए सहमत हो जाते हैं गांधी जी। दूसरी तरफ जो लॉर्ड इरविन हैं वो सहमत हो जाते हैं कि सभी राजनीतिक जो कैदी हैं उनको छोड़ दिया जाएगा। यानी कि ये समझौता 1931 में होता है, गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में होता है, दिल्ली में ये समझौता होता है, दोनों सहमत होते हैं। गांधी जी इस बात के लिए मान जाते हैं कि वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है उसमें भाग लेंगे। पहला कब हुआ था? पहला 1930 में हुआ था, गांधी जी और कांग्रेस पार्टी ने उसका बॉयकॉट किया था। सेकंड 1931 में होता है, उसके लिए गांधी जी तैयार हो जाते हैं और बदले में लॉर्ड इरविन जो हैं वो इस बात के लिए सहमत हो जाते हैं कि राजनीतिक बंदियों को छोड़ दिया जाएगा, राजनीतिक कैदियों को छोड़ दिया जाएगा। राजनीतिक कैदी कौन से होते हैं? वो कैदी जिनको राजनीतिक कारणों से धरना प्रदर्शन या सरकार का विरोध करने के कारण या फिर लेख लिखा गया या इस प्रकार की राजनीतिक गतिविधियां, उसके कारण उनको बंदी किया गया था, जेल में उनको भेजा गया था, कोई अलग अपराध नहीं किया गया था, तो उन सभी को छोड़ने पे सहमति बन जाती है। तो ये था गांधी इरविन पैक्ट। ओके, इसे हम दिल्ली समझौता के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा इसी आंदोलन के दौरान एक दूसरा समझौता भी होता है जिसे हम Poona Act के नाम से जानते हैं। Poona Act कब होता है? ये 1932 में होता है। कहाँ होता है? नाम से ही पता चल रहा है, पूना में होता है। किसके बीच में होता है? ये गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में होता है। किस बात को लेकर के होता है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर है वो दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचकों की मांग कर रहे थे। अलग निर्वाचक टर्म क्या मैं आपको बता दूं कि वो चाहते थे कि एक ही कंस्टिट्यूएंसी से दो लोग चुने जाएं, जनरल का अलग से चुने और जो दलित है वो कम्युनिटी अपना अलग से चुने। इस बात को ब्रिटिश सरकार है वो मान जाती है, क्योंकि ब्रिटिश सरकार को लगा कि ये हमारे लिए बड़ा हेल्पफुल रहेगा, हमारे लिए हेल्पफुल रहेगा क्योंकि उनकी पॉलिसी पहले ही थी डिवाइड एंड रूल। उन्हें लगा इससे तो यहाँ का समाज, यहाँ के लोग और ज़्यादा बंट जाएंगे, तो उनकी बात को मांग लेते हैं। लेकिन गांधी जी इस बात से सहमत नहीं होते और वो यहाँ पे फास्ट एंड टू डेथ, आमरण अनशन शुरू कर देते हैं। उनका मानना था कि अगर अलग निर्वाचक मंडल बन गया ऐसे तो देश की एकीकरण की प्रक्रिया धीमी हो जाएगी, देश शायद कभी आज़ाद नहीं हो पाएगा, हम आपस में उलझ के रह जाएंगे।
और ये देश के राष्ट्रीय आंदोलन के लिए काफ़ी खतरनाक होगा। तो इसलिए गांधी जी इस बात का विरोध करते हैं और आमरण अनशन शुरू कर देते हैं कि ये नहीं हो सकता। अंत में अंबेडकर को गांधी जी की मांग है, उनकी जो परिस्थिति है उनको समझना पड़ता है, मानना पड़ता है। और सितंबर 1932 में Poona Act है वो होता है गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में। तो ये तो हमने पहले का बताया। अगर आपका आए कि Poona Act के बारे में लिखिए तो आपको सिर्फ ये मेंशन करना कि ये गांधी जी और अंबेडकर के बीच में हुआ था और ये कब हुआ था, 1932 में हुआ था, पूना में समझौता हुआ था। इसके तहत हुआ क्या था कि Poona Act के अनुसार गांधी जी ने आज़ादी के बाद दलितों के लिए आरक्षण देने का वादा किया और इसके अनुसार जो अंबेडकर हैं उन्होंने दलितों के लिए अलग से जो निर्वाचन की मांग थी वो छोड़ने के लिए तैयार हो गए थे। तो ये था Poona Act. तो ये दो घटनाएं थी, ये भी महत्वपूर्ण घटनाएं थी उसी राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान, क्योंकि Poona Act था उसने देश की एकता को और ज़्यादा मजबूत किया। उसी तरीके से लॉर्ड इरविन और गांधी जी के बीच में जो इरविन गांधी इरविन पैक्ट था उसने भी गांधी जी को एग्री किया कि वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करें। एक बार हम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे दोबारा से थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से वो तीन हुए थे, 1930, 31, 32। गांधी जी और कांग्रेस पार्टी में पार्टी ने केवल सेकंड में ही पार्टिसिपेट किया था, फर्स्ट और थर्ड का बॉयकॉट किया था। सेकंड में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन जो RESULTS थे वो इतने अच्छे मोटिवेशनल नहीं रहे थे, इतने अच्छे नहीं थे, एज़ पर एक्सपेक्टेशन नहीं रहे थे, उम्मीद के अनुसार नहीं रहे थे, क्योंकि गांधी जी की और कांग्रेस पार्टी की जो मांगे थी उन पर कोई विचार नहीं किया गया था। केवल बी आर अंबेडकर ही ऐसे भारतीय थे जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में वहाँ भाग लिया था। तो ये था हमारा आज का सेशन। आज के सेशन में हमने सविनय अवज्ञा आंदोलन, Dandi March, Poona Act और गांधी इरविन पैक्ट की बात की। उम्मीद कर रहा हूँ आप अच्छे से इन टॉपिक्स को समझ पाए होंगे। उम्मीद कर रहा हूँ आप बेहतर तरीके से कर रहे हों। उम्मीद ये भी कर रहा हूँ आप अच्छे से होंगे, सुरक्षित होंगे, घर पे होंगे। तो थोड़ा सा एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और नेक्स्ट सेशन में हम फिर आएंगे, सिक्स सेशन में। उसमें हम बात करेंगे कि भारत में जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था उसमें हर समाज, हर तबके ने भाग लिया था, उनकी क्या उम्मीदें थी और क्या इसमें हर तबके ने भाग लिया, इसकी कमियां क्या थी, क्या कुछ ऐसे तबके भी थे समाज के जिन्होंने इस आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं किया था, अगर नहीं किया था तो क्यों नहीं किया था, वो हम बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।